नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ Axis Bank के बारे में, क्योंकि देखिए Axis Bank, अ, देखा जाए कुछ दिनों में जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है वो ऑपोजिट साइड में चल रहा है। मतलब निफ्टी, अ, सेंसेक्स, बैंक निफ्टी धीरे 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 धीरे, अ, डेली बेसिस डाउन हो रहा है, मतलब, अ, वन परसेंट, टू परसेंट करके डाउन हो रहा है। तो पिछले दिनों में थोड़ा सा रिकवरी किया था, अ, मगर फिर से आज के दिन फिर से निफ्टी ने दो परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट, सेंसेक्स में भी दो परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट, बैंक निफ्टी में भी दो परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट। तो इस तरीके से गिरावट होने का पीछे कारण मैं यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूँगा, क्योंकि मैं उसका कारण मैं पहले आपको बता चुका हूँ। और अभी फ़िलहाल के लिए इस कंपनी क्यों भाग रहा है और साथ ही साथ कंपनी, आ, कितना दूर तक मतलब जा सकते हैं, उसका एक टारगेट रखा गया है। उस टारगेट के बारे में यहाँ पे जरूर आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं एनएसई के वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देखिए आज के दिन, अ, मात्र तीन प-, तीन शेयर जो है वो एडवांस में है और 47 जो शेयर है वो डिक्लाइन में है। इसका मतलब क्या है आप, अ, जानते ही हैं कि टोटल जो 50 शेयर्स है निफ्टी में जितने सारे 50 शेयर्स है, जितने सारे दिग्गज शेयर्स है, उनमें से 47 शेयर्स डिक्लाइन में है, मात्र 3 शेयर्स एडवांस में है। देखिए 3 शेयर्स एडवांस और 47 शेयर डिक्लाइन, मतलब निफ्टी में तो गिरावट होगा ही होगा। तो कौन सा 3 शेयर्स है वो भी देख लीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं Cipla, Axis bank and ONGC. देखिए ओएनजीसी एंड आईओसी दोनों के ऊपर मैं वीडियो पहले ही बता चुका हूँ आपको। अभी बारी है Axis Bank की, तो Axis Bank देखिए सेकंड पोजीशन में है, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में आज देखेंगे जितने सारे प्राइवेट BANK है, जितने सारे पीएसयू BANK है, तो वो सारे के सारे BANK में आप देखेंगे कि सारे के सारे BANK गिरावट में है। तो इस गिरावट के कारण, अ, छोड़िए, यहाँ पे मैं Axis Bank क्यों कितना दूर तक जा सकते हैं उसके बारे में एक बा-, यहाँ पे बात आपको करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखते जाइए, तभी आपको पता चलेगा कि कंपनी किस तरीके से काम कर रहा है और फ्यूचर में किस कौन सा टारगेट लेकर बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जितने सारे प्राइवेट BANK हैं उनमें से ज़्यादातर BANK यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़्यादा आज के दिन पिटा हुआ देखने को मिला HDFC bank, ICICI, IndusInd bank, Bandhan bank. तो यहाँ पे देखिए 2-3% तक गिरावट यहाँ पे देखने को मिला। मगर यहाँ पे देखिए जो पॉजिटिव में है फेडरल BANK, क्योंकि इसके ऊपर मैं पिछले दिनों में आपको वीडियो बना के दिया था, क्योंकि फेडरल BANK का बहुत शानदार रिजल्ट यहाँ पे क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था। उसके साथ Axis Bank का भी क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था और आज आने वाला है आरबीएल BANK का रिजल्ट। तो आरबीएल BANK का रिजल्ट जब आ जाएंगे उसके ऊपर मैं अलग से आपको वीडियो बना दूंगा, मैं पहले प्रॉमिस कर चुका हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी, अ, Axis Bank के परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो वन परसेंट तक तेजी। देखिए इस भारी भरकम गिरावट के टाइम में भी वन परसेंट का तेजी कोई छोटा मोटा तेजी नहीं है। तो चलो Axis Bank के बारे में देख लेते हैं कौन सा वो टारगेट रखा गया है और आ, किस तरीके से टारगेट रखा गया है और कौन इसको टारगेट रखा है। देख-, देखिए मैं भी टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में बताऊंगा इस कंपनी के बारे में, तो वीडियो को पूरा देखते जाइए तभी आपको सारे डिटेल्स क्लियर हो जाएगा। मैं यहाँ पे टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में भी बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी का, आ, जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात करूँ तो यहाँ पे देखिए वन परसेंट तक तेजी यहाँ पे आज के दिन देखने को मिला Axis Bank में। पाँच दिन का चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो पाँच दिन में देखिए गिरावट तो हुआ था, उसके बाद कंपनी ने जबरदस्त रिकवरी किया। ये जो रिकवरी है यहाँ पे मैं यहाँ से यहाँ का परफॉर्मेंस दिखा दूँ तो करीबन आठ नौ दस परसेंट तक यहाँ पे रिकवरी किया। कि दस परसेंट रिकवरी कोई छोटा मोटा रिकवरी नहीं। जब निफ्टी बैंक निफ्टी सारे के सारे आ, मतलब इंडाइसेस यहाँ पे गिर रहे हैं उस टाइम में भी दस परसेंट तक यहाँ पे पॉजिटिव रहना ये भी कोई आम बात नहीं। इसका कारण सिर्फ एक ही है, कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। मैं इसके ऊपर अलग से आपको वीडियो बना के दिया था, बहुत सारे दोस्तों ने देखा, बहुत सारे दोस्तों ने सपोर्ट किया। तो यहाँ पे देखिए क्यू क्यू थ्री का रिजल्ट जो आया था वो कंपनी के लिए सबसे एक टर्निंग पॉइंट था और उस टर्निंग पॉइंट के हिसाब से ही कंपनी आज के दिन यहाँ पे परफॉर्मेंस ज़बरदस्त कर रहा है। देखिए परफॉर्मेंस तो चलो देख लेते पहले कंपनी ने क्या क्वार्टर थ्री में किस तरीके से रिजल्ट किया उसके ऊपर मैं तो वीडियो आपको बना के दिया था, तो आप फिर भी एक बार देख लीजिए। यहाँ पे जो बताया जा रहा है Axis bank share raise nearly seven percent, तो सात परसेंट तक प्रॉफिट को जंप किया। देखिए सात परसेंट जंप आपको शायद छोटा मोटा लगे, सात परसेंट भी इस टाइप कंपनी के लिए बहुत बड़ा है। जो कंपनी इतना बड़ा है, लार्ज कैप कंपनी है, तो उसके लिए सात परसेंट रिकवरी करना मतलब सात परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना कोई आम बात नहीं है। साथ ही साथ और एक चीज़ कंपनी ने किया वो है कंपनी का एस्टीमेट। कंपनी जो एस्टीमेट किया था उसको बीट भी कर चुके हैं, तो इसीलिए दो तीन दिन से इस कंपनी के यहाँ पे तेज़ी देखने को मिला है। तो अभी मैं इस कंपनी का जो टारगेट है उसको मैं आपको जरूर दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए जो टारगेट रखा गया है द इकोनॉमिक टाइम्स के ऊपर यहाँ पे पब्लिश किया गया है और टारगेट किसने रखा वो भी आप देख सकते हैं, आई I F L. तो आई I F L आप सभी जानते हैं दिग्गज एक म्यूचुअल फंड कंपनी है, दिग्गज एक ब्रोकिंग फर्म है और दिग्गज एनालिसिस टीम भी उसके पास है। तो उन्होंने इसका टारगेट रखा कितना, 775। देखिए उनका ये उनका टारगेट है, आप इस टारगेट को फॉलो भी कर सकते हैं, हाँ भी कर सकते हैं। मैं तो इस तरीके से टारगेट फॉलो नहीं करता हूँ क्योंकि ये शॉर्ट टर्म टारगेट जरूर है, स्विंग ट्रेडिंग के लिए टारगेट है, मगर इस तरीके से टारगेट उन्होंने जो एनालिसिस किया उसके ऊपर उन्होंने दिया है। इस टारगेट जा भी सकते हैं, ना भी जा सकते हैं। तो मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, देखिए बहुत सारे न्यूज़ के चैनल के माध्यम से इस तरीके से टारगेट आपको दिया जाएगा, तो आप टारगेट देखकर बहुत सारे दोस्त निवेश कर लेते हैं और बहुत सारे दोस्त फंस जाते हैं, इसी के टारगेट को फॉलो करके फंस जाते हैं।
क्योंकि देखिए वो यहाँ पे 100% श्योरिटी तो ये नहीं लिख के लिख के दिया कि 775 जाएगा, मैं भी आपको बोल बोल दूंगा कि 800 1000 तक जाएगा, ऑब्वियसली जाएगा, कितना दिनों में जाएगा मैं थोड़ी बता रहा हूँ आपको। तो देखिए इस तरीके से टारगेट तो रखा जाता है, मगर टारगेट को देखिए कितना टाइम तक दिया गया है वो कभी नहीं बताए जाते। तो क्यों टारगेट दिया है वो भी उन्होंने बताया है कि IIFL has buy call Axis Bank with the target price 775, क्योंकि आज के दिन का जो लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है उनको उन्होंने जो बाइंग रेटिंग दिया था 713 में और उसका टारगेट रखा गया है 775। एक्चुअली कंपनी का अभी प्राइस रेंज चल रहा है कितना 756, मतलब आज के दिन का लो जो था, पिछले दिनों का जो लो था उस लो के नीचे से ही यहाँ पे बाई रखा गया था, मतलब बाई दिया गया था। तो यहाँ पे एक्चुअली देखा जाए कंपनी पहले ही एक जंप पहले ही देख दिखा चुके हैं, ऑलमोस्ट कुछ 50% टारगेट यहाँ पे हो चुके हैं। तो यहाँ पे फिर भी देखिए यहाँ पे time period given by the analysis team, जो एनालिसिस टीम है उनका, उन्होंने यहाँ पे Axis Bank का टारगेट रखा है और price can reach defined target, मतलब उनका कहना है कि इस तरीके से टारगेट जरूर हो सकते हैं। क्योंकि देखिए उन्होंने बताया है कि Axis Bank स्टार्टिंग हुआ था 1993 में और कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो करीबन करीबन 2 लाख करोड़ से भी ज़्यादा हो चुके हैं। मतलब क्या है, कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ रहा है, मतलब कंपनी का परफॉर्मेंस बढ़ रहा है। तो परफॉर्मेंस बढ़ने से ही कोई कोई कंपनी ज़बरदस्त नहीं हो जाता, तो उसके लिए कुछ पॉजिटिविटी होना चाहिए। ऑब्वियसली कंपनी के पॉजिटिविटी है, ये मैं नहीं कहूँगा कि कंपनी के ऊपर पॉजिटिविटी नहीं है, कंपनी के ऊपर ज़बरदस्त पॉजिटिविटी है। तो मगर इस इस तरीके से टारगेट जो रखा जाता है वो टारगेट कितना दिनों के लिए यहाँ पे दिया जाता है वो कभी नहीं बताए जाते, क्योंकि उनका कहना है कि इस तरीके से प्राइस रेंज है और इसका अभी ये प्राइस चल रहा है और इस इस तरीके से टारगेट है। तो देखिए मैं भी आपको ज़रूर बताऊंगा इस कंपनी का प्राइस रेंज तो 1000 से भी ज़्यादा जाएंगे, मगर कितना दिनों में जाएगा वो तो मैं नहीं बताऊंगा। तो मेरे जो टेक्निकल चार्ट है मैं आपको वहाँ से भी जाकर दिखा देता हूँ थोड़ा सा, तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा। देखिए यहाँ पे मैं Axis Bank का technical chart pattern one day के कैंडल चार्ट यहाँ पे ओपन करके रखा हूँ। देखिए यहाँ पे जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ ध्यान से आप देख लेना। यहाँ पे देखिए मैं एक लाइन ड्रॉ किया हूँ जो बहुत बार यहाँ पे एक रजिस्टर ले रहा है। देखिए यहाँ पे भी एक रजिस्टर लिया, यहाँ पे भी एक रजिस्टर लिया और यहाँ पे भी लिया और यहाँ पे भी लिया। देखिए इतना बार यहाँ पे रजिस्टर में सपोर्ट कर रहा है, मतलब इस लेवल को अगर ब्रेक करते हैं, आप ध्यान से सुन लेना, ये जो लेवल है मैं एक बार लेवल आपको बता देता हूँ। मान के चलिए 765 इस लेवल के ऊपर अगर क्लोज होता है, इस लेवल के ऊपर अगर क्लोज होता है और वो भी इतना शानदार वॉल्यूम लेके, देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इतना बड़ा वॉल्यूम होगा तभी आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं। देखिए छोटा मोटा अब वॉल्यूम भी आपके पास है और वो भी पॉजिटिव में है और इसके ऊपर अगर क्लोज होता है तो आपको एक अच्छा खासा मूव देखने को मिलेगा और टारगेट जो रखा जाएगा, नेक्स्ट टारगेट जो आपका होगा वो 820। तो देखिए 820 क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए यहाँ पे भी बहुत सारे सपोर्ट है, तो इसीलिए 820 आप एक टारगेट रखकर चल सकते हैं। तो देखिए ये मेरा एनालिसिस है, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि मेरा एनालिसिस भी देखकर काम करे, मैं आपको कुछ चीज़ें सिखा रहा हूँ, जो चीज़ें सीखकर आपको काम करना है। आपके पास इस तरीके से तो टेक्निकल चार्ट है और आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो नीचे लिंक दिया गया है, आप स्टॉक की डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिएगा, आपको इस तरीके से टेक्निकल चार्ट दिख जाएगा, मतलब मिल जाएगा और वहाँ से आप इस तरीके से टारगेट रखकर काम कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे आपको कोई इंटरडे वाला, स्विंग ट्रेडिंग वाला टारगेट नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ आई I F N ने टारगेट दिया, तो इसीलिए मैं आपको एक अंदाज़ा दे रहा था कि किस तरीके से टारगेट लिया जाता है, किस तरीके से उसको टारगेट रखा जाता है। तो देखिए मेरा टारगेट तो लॉन्ग टर्म के लिए है, मेरा वीडियोस जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए है। शॉर्ट टर्म के लिए आपको काम करना है तो नीचे लिंक दिया गया है, उस लिंक से जाकर ज्वाइन होकर आप काम, काम कर सकते हैं इंटरडे के लिए। तो कंपनी के बारे में सिर्फ एक ही बात कहूँगा, कंपनी कोई ख़राब कंपनी नहीं है और कोई छोटा-मोटा कंपनी नहीं है। तो आप देखेंगे इसका चार्ट पैटर्न जो है, देखिए कितना वोलेटिलिटी है। देखिए यहाँ पे जो गिरावट है, इस गिरावट कोई छोटा-मोटा गिरावट नहीं, फिर भी कंपनी ने रिकवरी किया। देखिए यहाँ से मैं यहाँ का चार्ट पैटर्न आपको दिखा दूँ, करीबन forty fifty percent, sixty eight percent तक गिरावट। यहाँ से यहाँ का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, करीबन थर्टी परसेंट का गिरावट। और यहाँ से यहाँ का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, करीबन ट्वेंटी सेवन परसेंट तक गिरावट। देखिए 2018 में, 19 में जब टॉप रैंकिंग में था, लाइफ टाइम का हाई अचीव किया था, तब भी उसके बाद कंपनी ने गिरा था करीबन करीबन आप देख सकते हैं यहाँ पे 50% तक गिरावट हुआ था। मगर फिर भी कंपनी ने फिर से रिकवरी किया और फिर से नाइन्टी हंड्रेड परसेंट तक रिकवरी यहाँ पे कर चुके हैं। तो देखिए कंपनी के ऊपर मैं पॉजिटिव हूँ, इस कंपनी के ऊपर मैं अ, अ, बहुत पुराना टाइम से इन्वेस्ट करके रखा हूँ। आप भी इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखें तो अ, घबराने की कोई बात नहीं। आप कितना भी गिरावट हुए उसको मौका और फ़ायदा लीजिएगा, एवरेज कर लेंगे तो आपको अच्छा खासा एक रिटर्न मिलेगा। तो इस कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए, ज़बरदस्त कंपनी है, तो पॉजिटिविटी है। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।